दो फरवरी को छपरा के मुबारकपुर में एक कांड हुआ था। ये घटना तो आप सभी लोगों को याद होगी, नहीं याद है तो मैं आप सभी लोगों को याद दिलाने की कोशिश करता हूं। बस एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सभी लोग इस वीडियो को पूरा और अंत तक जरूर देखिएगा और देखने के बाद हर जगह इसको शेयर करने का काम भी जरूर कीजिएगा। तो दोस्तों, दो फरवरी को छपरा के मुबारकपुर में कुछ राजपूत जाति के युवक आते हैं और विजय यादव के ऊपर हमला करते हैं, जिसके बाद विजय यादव के लोग उन सभी हमलावरों को पकड़ लेते हैं और इतना मारते और पीटते हैं कि ऑन the spot कुछ लोगों की मृत्यु हो जाती है और कुछ अस्पताल में भर्ती हो जाते हैं। उनमें से शायद एक दो भागने में भी कामयाब हो जाते हैं। इस पूरी घटना के बाद बिहार में जितने भी सवर्ण जाति के तथाकथित सवर्ण जाति के क्रिएटर्स और यूट्यूबर्स और पत्रकार हैं, इन सभी लोगों ने इस पूरे मुद्दे को जातीय रंग देने की कोशिश की थी, जातीय हिंसा देने की कोशिश की थी और इस प्रकार से तूल देने का काम किया था। सरकार के ऊपर ये आरोप लगाए थे कि बिहार में तेजस्वी यादव की सरकार है और तेजस्वी यादव की सरकार में यादव जाति के लोग गुंडागर्दी कर रहे हैं, राजपूतों के ऊपर अत्याचार कर रहे हैं, जुल्म कर रहे हैं। इस प्रकार की बातें इन तथाकथित सवर्ण पत्रकारों के द्वारा यादवों को लेकर कही गई थी। सिर्फ इतना ही नहीं, जितने भी तथाकथित सवर्ण जाति के पत्रकार थे और जितने भी जातिवादी मानसिकता से ग्रसित थे, इन सभी लोगों ने इस पूरे मामले में करणी सेना का भी आह्वान किया था, करणी सेना को भी आने का न्योता दिया था, जिसके बाद करणी सेना आई थी इस पूरे मामले के अंदर और विजय यादव का जो मुर्गी फार्म था उसमें आग लगा दिया था। इसके साथ ही साथ दस और यादव घरों में राजपूत करणी सेना के लोगों के द्वारा आग लगा दिया था। लेकिन विडंबना देखिए, जो लोग कहते हैं कि बिहार में तेजस्वी यादव और यादवों की सरकार है, इस सरकार में देखिए कि जितने भी लोगों ने, राजपूत करणी सेना के लोगों ने आग लगाई थी, उन सभी लोगों के खिलाफ सरकार ने कोई कार्रवाई नहीं की, इनकी गिरफ्तारी अभी तक नहीं हो पाई है। इसके विपरीत विजय यादव और उनकी पत्नी आरती यादव दोनों के खिलाफ एफआईआर हुई और दस अन्य यादवों के ऊपर इस पूरे मामले के अंदर एफआईआर हुई और ये सभी के सभी लोग अभी जेल की सलाखों के पीछे पड़े हुए हैं। इतना ही नहीं दोस्तों, पिछले दिनों यानी कि तीन मई को इससे भी बड़ी घटना इसी छपरा के मुबारकपुर में घटित होती है, जब इसी तीन मई को कुछ राजपूत जाति के लोग बाइक पर सवार होकर आते हैं और पंद्रह साल से निर्मला देवी, जो कि यहाँ की मुखिया थी, पूर्व मुखिया थी, उनके पति Harendra yadav की हत्या कर दी जाती है। और इस हत्या में एक बार फिर से यही राजपूत जाति के युवक शामिल होते हैं और उनमें से एक युवक वो था जिसने विजय यादव के ऊपर हमला किया था। इसमें शामिल राजपूत युवकों के जरा नाम सुनिए कौन-कौन थे। इसमें नाम आता है गदर सिंह का, नौटंकी सिंह, भोलू सिंह, अभिराज सिंह, पूर्व मुखिया राहुल सिंह, पूर्व जिला पार्षद नीरज सिंह। इन सभी लोगों ने Harendra yadav की मिलकर हत्या की है, ऐसा आरोप है। ऐसा बताया जा रहा है कि इन सभी लोगों ने राजनीतिक वर्चस्व के चलते Harendra yadav की हत्या की है। अब बताइए दोस्तों, इतनी बड़ी घटना छपरा के मुबारकपुर में एक बार फिर से घटित हो जाती है और हमला करने वाले फिर से राजपूत जाति के युवक होते हैं और उसमें मरने वाला एक बार फिर से यादव जाति का ही युवक होता है। कहां गए वो तथाकथित सवर्ण जाति के पत्रकार, सवर्ण जाति के क्रिएटर्स जो अपने आप को कहते हैं कि हम जातिवाद नहीं करते हैं, लेकिन जब उनकी जाति के लोगों की हत्या हुई थी तो उन लोगों ने तांडव मचा दिया था, शोर मचा दिया था। लेकिन यहां पर एक यादव की हत्या हो गई और हत्या करने वाले उन्हीं की जाति यानी कि राजपूत जाति से आते हैं, तो किसी भी तथाकथित सवर्ण पत्रकार ने इस पूरे मुद्दे के ऊपर ना तो कोई वीडियो बनाई है, ना तो कोई पोस्ट किया है और ना ही इसके बारे में कोई भी बात की है। मैं सवाल करना चाहता हूं उन तमाम लोगों से जो ये आरोप लगाते हैं कि बिहार में तेजस्वी यादव की सरकार है और ये आरोप लगाते हैं कि बिहार में जंगल राज है और इसमें यादव समाज के लोग पावरफुल हैं, यादव समाज के लोग गुंडागर्दी कर रहे हैं क्योंकि सरकार उनकी बन गई है। अरे भैया, ये किस प्रकार की गुंडागर्दी है? इस सरकार में यादव की ही पिटाई हो रही है, यादव को ही मारने वाले लोग आते हैं, यादव के ऊपर ही केस हो जाता है, यादव के घर की ही कुर्की हो जाती है और एफआईआर भी यादव समाज के लोगों के ऊपर हो जाती है, घर भी यादव समाज के लोगों का ढहा दिया जाता है, आग लगा दी जाती है और गिरफ्तारी भी यादव समाज के लोगों की ही होती है। लेकिन जो हमलावर होते हैं वो अभी तक फरार हैं, उनको पुलिस ने अभी तक गिरफ्तार नहीं किया है। तो किस बात की बिहार में यादवों की सरकार है? यह हाल जानते हैं दोस्तों तब है जब इसी छपरा में पांच विधायक यादव जाति से आते हैं और एक विधायक जितेंद्र राय, ये तो बिहार सरकार में मंत्री हैं। ये हाल तब है दोस्तों जब इतने लोग यादव समाज के विधायक और मंत्री हैं। अरे काहे बात की बिहार के अंदर यादवों की सरकार है? तेजस्वी यादव जी को और बिहार सरकार को योगी आदित्यनाथ और उत्तर प्रदेश की सरकार से सीखना चाहिए। अभी तक यही घटना अगर उत्तर प्रदेश के अंदर हुई होती तो योगी आदित्यनाथ जी ने सबका एनकाउंटर कर दिया होता। तेजस्वी यादव और बिहार सरकार को जातिवाद कैसे करना है ये सीखना है तो योगी बाबा से सीखिए। किस तरीके से योगी बाबा उत्तर प्रदेश के अंदर अपने सजातीय गुंडों को संरक्षण देने का काम करते हैं और तमाम दूसरे जाति के जो अपराधी होते हैं उनका तुरंत एनकाउंटर करा देते हैं। बेहद ही दुखद घटना है दोस्तों कि इस पूरे मामले में Harendra yadav की हत्या हो चुकी है।
मैं तो बिहार सरकार से निवेदन करना चाहूँगा कि जल्द से जल्द जो Harendra yadav के हत्यारे हैं उनकी गिरफ्तारी हो, और पहले भी जिन लोगों ने यादवों के घरों को जलाया उन तमाम करनी सेना के लोगों के ऊपर भी बिहार सरकार कार्रवाई करे और उन्हें जेल के सलाखों के पीछे भेजे। अब मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप सभी लोग इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर करने का काम कीजिए और इतना शेयर कीजिए कि तेजस्वी यादव तक ये खबर पहुंच सके और हो सके कि उनकी आंखें भी खुलें। और यदि आप सभी लोगों ने इस चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए। Facebook, Twitter, Instagram, यहाँ पर भी मेरी आईडी आप सभी लोगों को मिल जाएगी। डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक आप सभी लोगों को मिल जाएगा, आप लोग जाकर फॉलो कर सकते हैं। मुलाकात करता हूं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।